हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं चैनल Campus News. दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग के सेकेंड सेमेस्टर के पीजी के असाइनमेंट बेस्ड एवोल्यूशन के जो है डेट शीट रिलीज कर दिया गया है। साथ में जो है ADMIT CARD भी जो है रिलीज कर दिया गया है और जो क्वेश्चन पेपर है उनके वो भी जो है रिलीज कर दिया गया है। तो आज हम इसी के ऊपर में चर्चा करेंगे कि आखिर आपको जो है डेट शीट के हिसाब से जो है कैसे आप जो है अपना क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करेंगे, साथ में जो है ADMIT CARD कैसे डाउनलोड करेंगे और कैसे जो है आपको असाइनमेंट जो है बनाना है, तो उसके लेके जो है गाइडलाइंस भी जो है रिलीज़ किया गया है। तो पूरे डिटेल में आज हम यही चर्चा करने वाले हैं। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को SCBRIBE कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके All का बटन दबा लीजिएगा ताकि DUSOL से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे इस चैनल पर आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, एस ओ एल के ऑफिशियल वेबसाइट जो कि S O L dot D U dot A C dot in है, इस पर आते हैं तो आपको यहाँ पे जो है PG assignment based evaluation date sheet दिख रहा होगा। तो सबसे पहले तो हम इसको जो है देख लेते हैं कि आखिर डेट शीट जो है क्या है, यानी कि कब से आपका जो है असाइनमेंट बेस्ड एवोल्यूशन के माध्यम से जो है एग्जाम होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो है अलग-अलग कोर्सेज का जो है अलग-अलग दिन के हिसाब से जो है ये होगा। और यहाँ पे देख सकते हैं बारह तारीख बारह आठ दो हज़ार इक्कीस का जो है यहाँ पे जो है आपका क्वेश्चन पेपर जो है एमए पॉलिटिकल साइंस का जो है रिलीज़ कर दिया गया है। और अब जो है आप अपना जो है वेबसाइट से क्वेश्चन पेपर जो है डाउनलोड करके जो है आप अपना असाइनमेंट जो है बना सकते हैं। और ये जो है आप जो है अपलोड करने के लिए जो पोर्टल खोला जाएगा ये चौदह से लेके सत्ताईस आठ दो हज़ार इक्कीस तक जो है खोला जाएगा, यानी कि इस चौदह से लेके सत्ताईस तारीख के बीच में आप जो है अपना असाइनमेंट जो है अपलोड कर सकते हो एमए पॉलिटिकल साइंस का। बाकी एमए हिंदी का जो है यहाँ पे तेरह आठ दो हज़ार इक्कीस को जो है क्वेश्चन पेपर जो है अपलोड कर दिया जाएगा वेबसाइट पे, तो वहाँ से आप जो है इसका क्वेश्चन पेपर जो है डाउनलोड कर सकते हो। और सत्रह आठ दो हज़ार इक्कीस से लेके सत्ताईस आठ दो हज़ार इक्कीस तक जो है अपना असाइनमेंट बना के सभी सब्जेक्ट का वापस जो है वेबसाइट पे आके जो है अपलोड कर सकते हो सत्रह से सत्ताईस तारीख के बीच में एमए हिंदी का। बाकी एमए संस्कृत का यहाँ पे देख सकते हो, ये जो है बारह आठ दो हज़ार इक्कीस यानी कि आज जो है इसका क्वेश्चन पेपर जो है रिलीज़ कर दिया गया है। तो आप जो है जाके वेबसाइट से जो है डाउनलोड कर सकते हो। और ये जो है चौदह आठ दो हज़ार इक्कीस से लेके चौबीस आठ दो हज़ार इक्कीस तक जो है आप अपना जो है असाइनमेंट सभी सब्जेक्ट का जो है बना के वापस जो है अपलोड कर सकते हो। उसके बाद जो है एमकॉम का भी जो है यहाँ पे हम देख लेते हैं, इसका भी जो है क्वेश्चन पेपर जो है रिलीज़ कर दिया गया है। और आप जो है अभी या फिर जो है सुबह तक जो है इसका क्वेश्चन पेपर जो है आप डाउनलोड कर सकते हैं वेबसाइट से जाके। और फिर जो है आप कल से ही यानी कि तेरह तारीख से ही जो है, सॉरी आज से ही जो है आप ये जो है, उम, क्वेश्चन पेपर जो है डाउनलोड करके जो है वापस जो है असाइनमेंट बना के जो है आज से लेके सत्ताईस तारीख तक जो है आप ये अपना असाइनमेंट जो है अपलोड कर सकते हो। तो ध्यान रखिएगा इसका जो है लास्ट डेट सत्ताईस आठ दो हज़ार इक्कीस है। तो इसी तरीके से जो है आपको अपना जो है डेट शीट जो है देख लेना है और आपको जो ADMIT CARD रिलीज किया गया है उसी के द्वारा जो है आपको ये जो है देखना है। पहले ADMIT CARD जो है आप जो है चेक कर ले अपने स्टूडेंट डैशबोर्ड में आ गया है तो ठीक है, नहीं तो उम्मीद किया जा रहा है कि कुछ देर में जो है रिलीज़ कर दिया जाएगा और फिर जो है आप अपने ADMIT CARD के हिसाब से जो है असाइनमेंट जो है डाउनलोड कर सकते हैं। ADMIT CARD में जो सब्जेक्ट शो हो रहा है वही जो है आपका असाइनमेंट उसी के द्वारा जो है आपको बनाना है, तो ध्यान रखिएगा। बाकी इसको लेके जो है अब असाइनमेंट बेस्ड एवोल्यूशन का जो है यहाँ से आप जो है ADMIT CARD जो है अपना डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं इसमें एस रोल नंबर और बारकोड जो है दिया हुआ है, उसके बाद जो है इसमें तीन प्लस जीरो यहाँ पे दिया हुआ है, तो यहाँ पे जो है आपको तीन ही लिखना है। आपका जो है अलग आ रहा होगा, तो इसी तरीके से जो है आपको यहाँ पे जो भी आ रहा है तो वहाँ पे फिलअप कर देना है और फिर जो है लॉगिन कर देना है। यहाँ पे लॉगिन करेंगे तो आपके सामने जो है ADMIT CARD और हॉल टिकट जो है शो हो जाएगा और वहाँ से आप जो है फिर उसको जो है डाउनलोड कर सकते हो। तो इसी तरीके से जो है आपको ADMIT CARD जो है डाउनलोड करना है। बाकी जिन छात्रों का शो नहीं हो रहा है तो उम्मीद किया जा रहा है कि कुछ समय में शो हो जाएगा और फिर जो है आप उसको देख सकते हो। बाकी पीजी का जो है असाइनमेंट बेस्ड एवोल्यूशन का जो है क्वेश्चन पेपर भी जो है जारी कर दिया गया है, तो यहाँ से आप जो है डाउनलोड कर सकते हो। तो क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने के लिए आपको जो है इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो सभी कोर्सेज का जो है अलग-अलग जो है क्वेश्चन पेपर रिलीज कर दिया गया है, जो कि आप अपने ADMIT CARD के हिसाब से जो है यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो एमकॉम का जो है सबसे पहले जो है हम डाउनलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो एमकॉम का जो है अभी तक शो नहीं हो रहा है, लेकिन उम्मीद किया जा रहा है कि कुछ समय में जो है ये शो होने लगेगा और फिर जो है आप अपना जो है क्वेश्चन पेपर जो है डाउनलोड कर सकते हो। बाकी हम पीछे चलते हैं, बीच बाकी का देखते हैं कि आखिर इसका भी जो है देख सकते हो यहाँ पे कमिंग सून लिखा आ रहा है, यानी कि अभी तक जो है अपलोड नहीं हुआ है। तो उम्मीद किया जा रहा है कि कुछ देर में जो है ये भी हो जाएगा, तो फिर जो है आप अपना जो है डाउनलोड कर पाओगे। बाकी एम ए पोल साइंस का जो है हम देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एम ए पोल साइंस का जो है डाउन रिलीज कर दिया गया है, तो यहाँ से आप जो है इसको डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे एम ए पोल साइंस में जो है कंपेरेटिव पॉलिटिकल्स पॉलिटिक्स एनालिसिस इसका जो है क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर लेते हैं और आखिर देखते हैं कि इसमें जो है किस तरह से आपको लिखना है, कितने पेज लिखना है, क्या इसमें जो है दिया हुआ है। तो दोस्तों इसमें देख सकते हैं साफ-साफ जो है इसका जो क्वेश्चन है इसमें टोटल जो है चार क्वेश्चन जो है पूछा गया है, जिसमें से आपको जो है दो क्वेश्चन का जो है आंसर देना है। और ये जो है आप कम से कम जो है एक क्वेश्चन का आंसर जो है छः से सात पेज में दीजिएगा, क्योंकि इसमें जो है वर्ड लिमिट नहीं दिया हुआ है। लेकिन आपको जो है कम से कम अगर सौ नंबर का है तो यानी कि दो क्वेश्चन जो है पचास पचास नंबर का है, तो आपको जो है कम से कम जो है छः सात पेज में इसका आंसर ज़रूर देना चाहिए, ताकि आपको जो है अच्छा मार्क्स मिल पाए। तो ज़रूर जो है आप छः सात पेज में जो है एक क्वेश्चन का आंसर लिखिएगा, यानी कि दोनों क्वेश्चन का आंसर जो है आप कम से कम जो है पंद्रह से बीस पेज में ज़रूर लिखिएगा, ताकि आपको जो है अच्छा नंबर मिल पाए।
बाकी ये जो है क्वेश्चन आप जो है खुद से पढ़ लें। और इसी तरीके से जो हम दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव थ्योरी जो है इसको जो है हम डाउनलोड करते हैं, इसमें देखते हैं कि वर्ड लिमिट है कि नहीं। तो आप जो है अपने हिसाब से जो है इसको लिख सकते हो जितना भी लिखना चाहो, लेकिन मिनिमम जो है दोनों क्वेश्चन का आंसर जो है पंद्रह से बीस पेज में ज़रूर दें। बाकी इससे ज़्यादा लिखना चाहे तो ज़्यादा भी जो है आप लिख सकते हो। यहाँ पे जो है देख सकते हो, आसान सा क्वेश्चन है, क्या मानव संबंध सिद्धांत संगठन के शास्त्रीय सिद्धांतों की विपरीत है? आलोचनात्मक विश्लेषण कीजिए। तो इसको लेके आपने ज़रूर पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा है तो आपने जो है गूगल का या फिर जो है बुक का हेल्प ले सकते हो और उसके द्वारा जो है असाइनमेंट जो है आप अच्छे से जो है बना सकते हो। तो ध्यान रखिएगा, अच्छे से आप जो है इसके साफ़ सुथरी राइटिंग में बनाइएगा, ताकि जब असाइनमेंट का जो है क्वेश्चन पेपर आंसर शीट जब चेक करेंगे टीचर तो उस समय जो है उन्हें दिक्कत ना हो पाए और आपका जो है अच्छा से अच्छा नंबर जो है आपको मिल पाए। तो तो अब जो है हम आगे चलते हैं और एथिक्स एंड गवर्नमेंट ये जो है पेपर दिख रहा है तो इसको जो है हम डाउनलोड कर लेते हैं और देखते हैं कि आखिर इसमें जो है क्या वर्ड लिमिट दिया हुआ है, किस तरीके से जो है आपको लिखना है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इसमें भी जो है वर्ड लिमिट नहीं दिया हुआ है, यानी कि आप जो है कितने पेज में भी जो है इसको लिख सकते हो, लेकिन 15 से और 20 पेज में ज़रूर जो है इसको लिखे कम से कम। मेरा सजेशन यही है, क्योंकि इसी के माध्यम से जो है आपको अच्छा नंबर मिल पाएगा। अगर आप जो है कम लिखते हो या फिर जो है जैसे तैसे आप लिख देते हो तो आपको जो है बहुत ही कम नंबर मिलेगा या फिर जो है एस में जो है फेल भी कर दिया जाएगा। तो इसका जो है ध्यान रखें, आप जो है कम से कम जो है पंद्रह से बीस पेज में ज़रूर इसका आंसर दें दोनों क्वेश्चन का, और उसके बाद ही जो है आप अच्छा नंबर ला पाते हैं। बाकी अब जो हम नीचे चलते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं अंडरस्टैंडिंग द इंटरनेशनल, तो इसका भी जो है क्वेश्चन पेपर हम डाउनलोड कर लेते हैं। आखिर देखते हैं कि इसमें दिया हुआ है वर्ड लिमिट कि नहीं। तो यहाँ पे भी जो है वर्ड लिमिट तो नहीं दिया हुआ है, लेकिन आपको जो है उसी तरीके से जो है लिखना है। यहाँ पे दो क्वेश्चन का ही आपको आंसर देना है। जो भी आपको दो क्वेश्चन लगता है कि आसान है, आप अच्छे से लिख सकते हो, उसी का जो है आप आंसर दें। किसी ऐसे क्वेश्चन का आंसर ना दे कि जिसको आप जो है लिख ही नहीं पाओगे अच्छे से और आ, अच्छा ज़्यादा पेज जो है आप लिख ही नहीं पाओगे। तो ध्यान रखिएगा, ये जो है अंतर्राष्ट्रीय की समझ जो है ये अच्छा पेपर है, तो इसका जो है अच्छे से आप जो है आंसर अपने लैंग्वेज के हिसाब से जो है दे सकते हो। अब जो है political institution and process in India, तो इसका जो है हम क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर लेते हैं और आखिर देखते हैं कि इसमें जो है किस तरीके से जो है बताया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं भारत में राजनीतिक संस्थान और प्रक्रिया, तो ये जो है बहुत ही अच्छा पेपर है। छात्रों के पास ये पेपर है तो वो जो है डाउनलोड कर लें और अच्छे से जो है इसका जो है दो क्वेश्चन का कोई भी जो है आप जो है आंसर लिख सकते हो, चारों में से दो क्वेश्चन का कोई भी आंसर लिख सकते हो और अच्छे से जो है एक्सप्लेन करते हुए जो है इसका आंसर लिखे और मिनिमम जो है छः सात पेज में ज़रूर लिखे एक क्वेश्चन का आंसर, तब जो है आपको अच्छा नंबर और पूरा नंबर मिलने का जो है इसमें चांस रहता है। तो ध्यान रखिएगा, आपका जो है ये असाइनमेंट बेस्ड एवोल्यूशन के माध्यम से जो एग्जाम हो रहा है इसका जो है फिफ्टी परसेंट मार्क्स जुड़ेगा और साथ में जो है फिफ्टी परसेंट जो है पिछले सेमेस्टर यानी कि फर्स्ट सेमेस्टर के जो रिजल्ट आएगा उसके माध्यम से जो है आपका पचास परसेंट जो है उसके बेस पे जुड़ेगा। तो ध्यान रखिएगा, आप जो है अच्छे से करिएगा इस पेपर में तो आपको जो है पूरा अच्छा से अच्छा नंबर जो है मिलने का जो है चांस रहता है और आपका परसेंटेज भी जो है अच्छा बनेगा। बाकी यहाँ पे इन्वायरमेंटल का जो है पेपर हम डाउनलोड कर लेते हैं और आखिर देखते हैं कि इसमें क्या है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसमें भी जो है वर्ड लिमिट नहीं है, तो आप जो है इसको भी जो है पाँच छः से सात पेज में जो है ज़रूर लिखें एक क्वेश्चन का आंसर और अच्छे से लिखें। आप जो है गूगल का भी हेल्प ले सकते हो, अगर आप जो है नहीं खुद से लिख पा रहे हो तो आप जो है गूगल या फिर बुक का जो है हेल्प ले सकते हो, या फिर नोट्स है आपके किसी दोस्त के पास या फिर टीचर के पास, तो उनसे भी जो है आप हेल्प लेके जो है अपना असाइनमेंट जो है बना सकते हो। अब जो है हम पीछे चलते हैं और दूसरे कोर्सेज पे जो है हम देखते हैं कि आखिर उनका जो है एम ए संस्कृत का जो है रिलीज़ किया गया है या फिर नहीं किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो एम ए संस्कृत का भी जो है क्वेश्चन पेपर जो है रिलीज़ कर दिया गया है, तो आप अपने ADMIT CARD के हिसाब से जो है यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे पेपर सीसी का जो है हम डाउनलोड कर लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं दर्शन्या नव्या एंड वेदांता, इसका जो है क्वेश्चन पेपर हम डाउनलोड कर लेते हैं, देखते हैं कि इसमें जो है कुछ लिमिट है या फिर नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इसमें कोई भी वर्ड लिमिट नहीं है, आप अपने हिसाब से जो है इसका आंसर जो है लिख सकते हो। तो आप जो है इसका आंसर जो है आप ज़्यादा शब्द में ना लिखें, आप जो है कम से कम शब्द में लिखें, लेकिन जो है अपने हिसाब से जो है उसका सही आंसर जो है लिखें, तभी जो है आपको अच्छा नंबर मिलेगा इस तरीके के सब्जेक्ट में। क्योंकि आप जो है ठीक नहीं लिखते हो, कुछ भी जो है आप लिख देते हो हिस्ट्री सब्जेक्ट के हिसाब से, या फिर जो है किसी पोल साइंस में जैसे आपको लिखना होता है उस तरीके से अगर आप लिखते हो तो आपको जो है नंबर काट लिया जाता है। तो आप जो है अपने हिसाब से ही जो है लिखें और अच्छे से अच्छे एक्सप्लेन करते हुए जो है लिखें, तो आपको जो है पूरा नंबर ज़रूर मिलेगा। बाकी इसी तरीके से जो है सारा क्वेश्चन का जो है आंसर आपको देना है, कोई भी वर्ड लिमिट जो है नहीं दिया हुआ है आपका, तो आप अपने हिसाब से जो है पाँच पेज छः पेज जो भी जिस जितने में भी जो है आप लिखना चाहें लिख सकते हो, लेकिन सही सही आंसर इसका जो है ज़रूर दीजिएगा। बाकी आप जो है बुक का हेल्प ले सकते हैं, नोट्स का हेल्प ले सकते हैं, अपने टीचर का भी जो है हेल्प ले सकते हैं। बाकी इसी तरीके से जो है आपको दो क्वेश्चन का जो है आंसर करना है। जो भी दो क्वेश्चन आपको अच्छे से आता है या फिर जो है आप कर सकते हैं उसी क्वेश्चन का जो है आंसर दीजिएगा। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं ओ ई एल में भी जो है इसका भी जो है क्वेश्चन पेपर जो है रिलीज है, तो यहाँ से जो है आप डाउनलोड करके जो है इसमें भी जो है लिख सकते हो। इसमें भी जो है वर्ड लिमिट नहीं है, तो आप अपने हिसाब से जो है इसको देख लें और लिखें।
बाकी इसका जो है ध्यान रखिए कि आपको जो है असाइनमेंट बनाते समय जो है सबसे ऊपर में जो है आपको फर्स्ट पेज में पे जो लिखना है असाइनमेंट पे, असाइनमेंट के आंसर सीट पे, उसमें जो है एस रोल नंबर, फिर जो है एग्जाम रोल नंबर जो कि आपके ADMIT CARD में होगा, फिर जो है आपके पेपर कोड जो कि आपके पेपर कोड जो कि आपके क्वेश्चन पेपर पे होगा, फिर जो है पेपर ऑफ टाइटल जो कि आपके क्वेश्चन पेपर पे होगा। और इसी तरीके से जो है आपको फर्स्ट पेज पे जो है इंपॉर्टेंट डिटेल जो है लिखना है, फिर जो है डेट लिखें, सब्जेक्ट जो है लिख दें और अपना जो है रोल नंबर तो लिखना ही है लिखना, और पेज नंबर भी जो है हर एक पेज पे जो है लिख दें, ताकि आपको जो है जब टीचर चेक करते रहें तो उन्हें जो है दिक्कत ना हो पाए और आपको जो है अच्छा जो है नंबर मिल पाए। तो ध्यान रखिएगा इसी तरीके से जो है आपको अपना असाइनमेंट जो है पीजी का भी जो है बनाना है। बाकी गाइडलाइंस यही है कि आपको जो है पेज जो है ए फोर साइज़ का जो है सीट यूज करना है, जिसमें एक तरफ लाइन हो दूसरे तरफ जो है लाइन ना हो, और एक ही तरफ जो है इसको आप लिखें, क्योंकि दूसरे तरफ अगर आप लिखते हैं तो आपको जो है ठीक से जो है स्कैन करते समय या फिर फ़ोटो खींचते समय जो है ठीक से जो है शो नहीं होता है और उसका इंक जो है दोनों तरफ मिक्स हो जाता है, जिसके कारण जो है कई बार साफ नहीं होता है। तो ध्यान रखिएगा आप एक ही तरफ जो है लिखिएगा। बाकी आप प्लेन पे लिखना चाहे तो प्लेन पे भी, या फिर जो है लाइन वाले पे लिखना चाहे तो लाइन पे भी जो है आप लिख सकते हो। बाकी पेन का जो है ब्लैक या फिर ब्लू में से दोनों में से एक पेन का भी जो है आप यूज कर सकते हो। तो इसी तरीके से जो है आपको असाइनमेंट बनाना है। बाकी वा, वापस जो है आपको असाइनमेंट के लिए जो है यहीं पे पोर्टल जो है जारी किया जाएगा और उसी पोर्टल पे आपको जो है अपना जो है असाइनमेंट जो है लॉगिन करके अपलोड करना होगा। तो ध्यान रखिएगा, और सभी का जो है PDF बनेगा और सभी का जो है अलग-अलग सब्जेक्ट के हिसाब से ही जो है आपको अपलोड करना होगा। तो उम्मीद है कि आपको जो है पता चल गया है। बाकी और भी कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट करके भी जो है पूछ सकते हैं। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और चैनल पे नए हैं चैनल को भी SCRIBE जरूर कर लीजिएगा ताकि इसी तरह से और वीडियो हमारे चैनल पे आपको मिलता रहे। बाकी शुक्रिया, धन्यवाद।